हेलो साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। प्यारे साथियों, बात कर रहे हैं हम बिहार जो शिक्षक पात्रता परीक्षा है bihar stet की। तो देखिएगा, बिहार की शिक्षक पात्रता परीक्षा टालने को चुनाव आयोग को पत्र। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बिहार जो स्टेट की परीक्षा है वो आपकी 18 मई से लेकर 29 मई तक प्रस्तावित है, उसका पहला चरण। इसी के बीच में युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने चुनाव आयोग, मुख्य चुनाव आयुक्त जो हमारे राजीव कुमार जी हैं, उनको पत्र लिख करके उनके संज्ञान में एक बात डाली है कि यूपी और बिहार की बहुत सारी लोकसभा सीटों पर 25 और 20 मई को चुनाव होने वाले हैं, जिसके चलते जो विद्यार्थियों का पेपर है 18 से 29 के बीच में, तो क्या होगा कि उनको ट्रांसपोर्ट की समस्या आ सकती है, क्योंकि ज्यादातर जो ट्रांसपोर्ट है वो आप लोगों का चुनाव कराने में बिजी है। साथ ही के साथ उन्होंने एक और बात पर प्रकाश डाला है कि इस बीच पेपर में धांधली होने के भी चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि बिहार प्रशासन जो है वो पूरी तरह से चुनाव में लगा हुआ है। तो उन्होंने यहां पर एक रिक्वेस्ट डाली है एक पत्र लिख करके कि ये पेपर जो है जो 18 से 29 मई के बीच में है, इनको चुनाव के बाद कराया जाए। देखिएगा यहां पर क्या लिखा हुआ है कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की 18 से 29 मई के बीच प्रस्तावित माध्यमिक शिक्षा पात्रता, जो कि प्रथम चरण है, की स्थगित कर, स्थगित कर चुनाव बाद कराने की मांग की गई है। मुख्य चुनाव आयुक्त को भेजे गए पत्र में बताया गया है कि इस अवधि में 20 और 25 मई को उत्तर प्रदेश एवं बिहार में लोकसभा की कई सीटों पर मतदान होना है और परीक्षा में सम्मिलित होने वाले बिहार के साथ साथ उत्तर प्रदेश के भी बहुत सारे छात्र हैं जिन्होंने आवेदन किया है। चुनाव के कारण वाहनों की कमी होने से उत्तर प्रदेश में जाने वाले परीक्षार्थियों के साथ साथ बिहार के प्रतियोगियों को भी आ, आने जाने में परेशानी हो सकती है। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र लिखकर बताया कि 20 व 25 मई को मतदान होने के कारण उनके ठीक पहले और बाद में बड़ी संख्या में वाहन निर्वाचन कार्य में लगाए जाएंगे। ऐसे में परीक्षा में देने उत्तर प्रदेश से बिहार जाने वाले लाखों अभ्यर्थियों को परिवहन की कमी के कारण जूझना पड़ेगा, जिसके चलते देर से पहुंचने पर बड़ी संख्या में परीक्षार्थियों की परीक्षा छूट भी सकती है और इस परीक्षा में दोनों राज्यों के लाखों अभ्यर्थी शामिल होंगे। इतना ही नहीं, परीक्षार्थी परीक्षा में देने जाएंगे तो मतदान नहीं कर पाएंगे, मतदान उनका छूट जाएगा। ऐसी स्थिति में परीक्षा में सम्मिलित होने पर मतदान से उन्हें वंचित होना पड़ेगा। पत्र में मुख्य चुनाव आयुक्त से मांग की गई है कि बिहार सरकार और बीपीएससी को निर्देशित कर 18 से 29 मई 2024 के दरमियान आयोजित होने वाली माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा को स्थगित कर चुनाव उपरांत कराई जाए। और इसके अलावा पत्र में बिहार सरकार के संज्ञान में यह भी लाया गया है कि चुनाव में प्रशासन की व्यवस्था के चलते शिक्षा माफिया, शिक्षा माफिया द्वारा पेपर लीक में धांधली कराने की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। तो यही सारे मुद्दे हैं। तो देखिएगा इस पत्र को जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, जो हमारा चुनाव आयोग है, वो किस तरह से लेते हैं और इस पर कोई असर पड़ता है कि नहीं पड़ता है, तो आपको ये सारी जानकारी यहां पर teachers adda चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो जिन भी प्यारे साथियों ने अभी तक अगर हम बात करें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। और प्यारे साथियों, अगर आपको कोई क्वेरी है तो नीचे दिए गए जो गूगल फॉर्म है उसमें अपनी क्वेरी को भर सकते हैं और जहां पर हमारी टीम आपसे कांटेक्ट कर लेगी। तो प्यारे साथियों, चलते हैं और अपनी तैयारी करते रहिएगा। All the very very best. जय हिंद, जय भारत।